Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो session में हम 9 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस session को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिए। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। साथ ही आपको बता दें, हमने current affairs funda ऐप में एक FREE QUIZ नाम से भी सेक्शन ऐड किया है, तो जो भी हमारे current affairs हैं उनकी प्रैक्टिस आप इस current affairs funda ऐप पर उपलब्ध क्विज से कर सकते हैं और कई सारे फ्री स्टडी मटेरियल भी आपको हमारी इस current affairs funda ऐप पर मिल जाते हैं। तो जिन्होंने भी इंस्टॉल नहीं की है हमारी current affairs funda ऐप, उसे वो आप कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। और यदि आपको लगता है कि आपके current affairs पढ़ने के तरीके में सुधार हुआ है या फिर आपको समझ में आने लगे या फिर आपने कोई एग्ज़ाम दिया है और वहाँ पर आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहा है current affairs में, तो आप कमेंट बॉक्स में अपना रिव्यू अवश्य लिखें, फीडबैक अवश्य दें हमें। सो आज का session शुरू करने से पहले हम आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, जिसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। क्वेश्चन है, the Hyundai Motor Company is a multinational automotive manufacturer headquartered in which country? Hyundai Motor Company का मुख्यालय किस देश में है? ऑप्शंस हैं चाइना, जापान, नॉर्थ कोरिया या फिर साउथ कोरिया। तो जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Which of the following has become the first state in the country to pass a law on uniform civil code? निम्नलिखित में से समान नागरिक संहिता कानून पारित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है, उत्तराखंड। आपको जानना चाहिए कि उत्तराखंड विधानसभा में समान नागरिक संहिता यानी कि यूसीसी विधेयक पारित हो गया है और ध्वनिमत से इस विधेयक को मंजूरी दी गई है। इसी के साथ जो उत्तराखंड है वो आज़ादी के बाद यूसीसी विधेयक को पारित करने वाला पहला राज्य बन गया है। हालांकि ये जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं उन पर अप्लाई नहीं होगा। तो कुछ खास बात इस विधेयक की रहेंगी कि जैसे अगर किसी ने पंजीकरण नहीं कराया, अपना विवाह पंजीकरण नहीं कराया तो सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं मिलेगा। और सभी धर्मों की लड़कियों के लिए विवाह की जो न्यूनतम उम्र रहेगी वो अट्ठारह और लड़कों के लिए इक्कीस ये निर्धारित कर दी गई है। और शादी के छः महीने के अंदर अनिवार्य तौर पर विवाह पंजीकरण कराना होगा और पति जिस आधार पर तलाक ले सकता है उसी आधार पर पत्नी भी तलाक मांग सकती है।
और पति या पत्नी के रहते दूसरी शादी यानी कि बहुविवाह जिसे कहते हैं, ठीक है, उस पर भी रोक लगाई गई है। और उत्तराधिकार में लड़के व लड़कियों को बराबर अधिकार इसमें दिया गया है। अच्छा, जो लिव इन में रह, रह रहे हैं उनको भी रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य होगा और विवाहित पुरुष या फिर महिला वो लिव इन में नहीं रह पाएंगे। आपको बता दें जो गोवा है ना, ये भी यूसीसी के द्वारा ही गवर्न किया जाता है, पोर्चुगीज सिविल कोड, ठीक है, यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड यहाँ पर है, पर असेंबली ने कभी इसे पास नहीं किया है, ये आपको जानना चाहिए। हालांकि ये जो कोड है रिटेन रखा गया 1961 के बाद जब इसे लिबरेट कराया गया था। अच्छा, एक ये जो ड्राफ्ट तैयार किया था ना इस यूसीसी का उत्तराखंड में, तो ये एक पैनल बनाया गया था, जस्टिस रिटायर्ड रंजना प्रकाश देसाई ने इसकी अध्यक्षता की थी। तो इन्होंने एक ड्राफ्ट डॉक्यूमेंट कुछ दिन पहले ही उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी को सौंपा था। बाकी आपको जानना चाहिए आर्टिकल 44 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ये यूनिफॉर्म सिविल कोड से संबंधित है। The Prime Minister Narendra Modi inaugurated India Energy Week 2024 in which state? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन ए गोवा है। आपको जानना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इंडिया एनर्जी वीक 2024 को इनॉग्रेट किया है गोवा में और इसे ऑर्गेनाइज किया गया Federation of Indian Petroleum Industry, Ministry of Petroleum and Natural Gas, Government of India द्वारा। साथ ही आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गोवा में integrated sea survival training centre भी लॉन्च किया है ओएनजीसी इंस्टीट्यूट में। ये जो ओएनजीसी सी सर्वाइवल सेंटर है, ये जो है एक तरह का integrated sea survival training centre है, जहाँ पर जो Indian sea survival training ecosystem है उसको एडवांस किया जाएगा और 10,000 से 15,000 पर्सनल को एनुअली यहाँ पर ट्रेन किया जाएगा। Who has been appointed as the new country director for India by the Asian Development Bank? एशियाई विकास बैंक एडीबी द्वारा भारत के लिए नए देश निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है मियो ओका। देखिए एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी ने जापानीज नेशनल मियो ओका इन्हें भारत के लिए अपना कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया है और ये इस पोजीशन पर तेकियो कोनिशी को सक्सीड कर रही हैं। तेकियो कोनिशी इन्हें डायरेक्टर जनरल बनाया गया है साउथ एशिया का एडीबी द्वारा। आपको बता दें जो एडीबी है इसमें भारत जो है फोर्थ लार्जेस्ट शेयर होल्डर है, 6.317% भारत के शेयर हैं। जापान और यूनाइटेड स्टेट्स पहली पोजीशन पर हैं, पहली दूसरी पोजीशन पर, ठीक है, 15.571% के साथ। चाइना भारत से ऊपर है 6.429% स्टेक होल्डर के साथ।
अच्छा, आप जानते ही हैं कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना 19 दिसंबर 1966 में हुई थी और यूनाइटेड नेशंस में ऑब्जर्वर का स्टेटस इसे प्राप्त है। करंट प्रेसिडेंट मासात्सुगु असाकावा है। Who has been appointed as the new Indian Indian Army Vice Chief? नए भारतीय सेना उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा उपेंद्र द्विवेदी। देखिए, लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी ये नए आर्मी वाइस चीफ बनाए गए हैं और इस पोजीशन पर ये lieutenant general M V Suchindra Kumar को रिप्लेस कर रहे हैं, जिन्हें उधमपुर स्थित नदर्न आर्मी कमांड का चीफ बनाया गया है। बाकी आप जानते ही हैं कि chief of defence staff general Anil Chauhan है, chief air staff air chief marshal Vivek Ram Chaudhari हैं, chief army staff general Manoj Pande हैं और chief naval staff admiral R Hari Kumar हैं। Ahmed Awad bin Mubarak is the new prime minister of which country? Ahmed Awad bin Mubarak किस देश के नए प्रधानमंत्री हैं? सही आंसर ऑप्शन बी यमन। देखिए, अहमद अवद बिन मुबारक ये यमन के नए प्राइम मिनिस्टर नियुक्त हुए हैं और इस पोजीशन पर ये मईन अब्दुल मलिक सईद को सक्सीड कर रहे हैं। यमन के बारे में आपको जानना चाहिए, कैपिटल साना है और करेंसी है Yemeni rial. Who inaugurated the Ullas Mela at the National Bal Bhavan in New Delhi? New Delhi में राष्ट्रीय बाल भवन में उल्लास मेला का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर ऑप्शन डी है धर्मेंद्र प्रधान। आपको जानना चाहिए कि union minister of education and skill development and entrepreneurship Dharmendra Pradhan ने उल्लास मेला इनोग्रेट किया है नेशनल बाल बाल भवन न्यू दिल्ली में। देखिए, भारत का टारगेट है कि 100% लिटरेसी अचीव करना 2030 तक। इसी के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड इनोवेटिव स्कीम चला रही है जिसका नाम है नव भारत साक्षरता कार्यक्रम या फिर न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम। तो ये 2022 से 2027 तक चलाया जा रहा है। इस स्कीम को ही कहा गया है उल्लास, यानी कि understanding of life long learning for all in society. Motto है इस कार्यक्रम का जन जन साक्षर। तो ये स्कीम है, ये जो भी 15 साल या उससे ज़्यादा के जो व्यक्ति हैं जो नॉन लिटरेट है उनके लिए चलाई गई है। प्रधान ने साथ ही न्यू दिल्ली में HCIL Vidyanjali scholarship programme को भी लॉन्च किया है। Which country in February announced visa free travel for Indians for a maximum stay of 15 days? फरवरी में किस देश ने भारतीयों के लिए अधिकतम 15 दिनों के प्रवास के लिए वीजा मुक्त यात्रा की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन ए ईरान है। आपको जानना चाहिए ईरान ने अनाउंस किया है कि जो इंडियंस हैं और भी अदर नेशंस के जो सिटीजन्स हैं वो वीज़ा फ्री ट्रैवल कर सकते हैं और मैक्सिमम 15 दिन तक रुक सकते हैं बिना वीज़ा के। और इसी तरह का ऐलान भारतीयों के लिए केन्या, मलेशिया, श्रीलंका, थाईलैंड और वियतनाम पहले कर चुके हैं। तो यहाँ पर 15 डेज की कंडीशन लगाई गई है और 6 महीने में एक बार आ सकते हैं 15 डेज मैक्सिमम। बाकी आपको जानना चाहिए सुपर 30 फाउंडर आनंद कुमार, इन्हें गोल्डन वीज़ा दिया गया है यूनाइटेड अरब अमीरात की गवर्नमेंट के द्वारा।
In which city was the inaugural edition of the Great Indian Board Reboot Roadshow 2024 hosted? The Great Indian Board Reboot Roadshow 2024 किस शहर में आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए है मुंबई। देखिए, Indian Institute of Corporate Affairs जो कि एक थिंक टैंक है Ministry of Corporate Affairs Government of India के तहत, इन्होंने पहला the Great Indian Board Reboot Road Show 2024 को होस्ट किया है एनएसई हेडक्वार्टर्स मुंबई में, और ये इन्होंने होस्ट किया है National Stock Exchange NSE India and Bombay Stock Exchange BSE के साथ मिलकर। What product was recently launched by Union Minister Piyush Goyal under the Bharat brand? हाल ही में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने भारत ब्रांड के तहत कौन सा उत्पाद लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन ए है राइस। देखिए, Union Minister for Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Textiles and Commerce and Industry Piyush Goyal, इन्होंने भारत ब्रांड के तहत राइस की सेल लॉन्च की है, चावलों की बिक्री की शुरुआत की है। जो भारत राइस है ये जितने भी फिजिकल एंड मोबाइल आउटलेट्स हैं केंद्रीय भंडार के, साथ ही नेफेड यानी कि National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India और National Cooperative Consumer Federation of India, इनके जो भी आउटलेट्स हैं यहाँ पर उपलब्ध कराए जाएंगे और कुछ दिनों में ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर भी अवेलेबल रहेगा भारत राइस, और 5 K G and 10 K G bags में उपलब्ध रहेगा और जो इसकी मैक्सिमम रिटेल प्राइस रहेगा वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ पर के जी रहेगा। On what date were the provisions of the Anusandhan Research Foundation ANRF Act brought into force? Anusandhan Research Foundation अधिनियम के प्रावधान किस दिनांक को लागू किए गए? सही आंसर ऑप्शन ए है फरवरी 5, 2024। देखिए, जो अनुसंधान रिसर्च फाउंडेशन ANRF act है, इसके जो प्रोविजंस हैं वो 5 फरवरी 2024 से लागू कर दिए गए हैं देश में रिसर्च एंड इनोवेशन को बूस्ट करने के लिए। टोटल कॉर्पस जो इसका रहेगा वो पचास हज़ार करोड़ रुपए का रहने वाला है, जिसमें कि छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए प्राइवेट सेक्टर से आएंगे। तो भारत में जो यूनिवर्सिटीज़ है, कॉलेज हैं, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट लेबोरेटरीज हैं, वहाँ पर इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए ये बनाया गया है Anusandhan research foundation act. Government ने प्रोफेसर अभय करंदीकर जो कि सेक्रेटरी है Department of Science and Technology में, इन्हें इंटरिम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया है अनुसंधान रिसर्च फाउंडेशन का। Where was the BIMSTEC Aquatics Championship 2024 inaugurated? BIMSTEC Aquatics Championship 2024 का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए दिल्ली है। देखिए, Union Minister for Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur, इन्होंने बिम्स्टेक एक्वाटिक्स चैंपियनशिप 2024 का उद्घाटन किया है दिल्ली के doctor Shyama Prasad Mukherjee swimming pool complex में। पहली बार इस तरह की चैंपियनशिप आयोजित की जा रही है। बिम्स्टेक के बारे में आप जानते हैं, एस्टेब्लिशमेंट 6 जून 1997 को हुआ था। बिम्स्टेक मतलब the Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. जो मेंबर स्टेट्स हैं वो बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड हैं और सेक्रेटेरिएट ढाका बांग्लादेश में है। बाकी आप जानते हैं कि हाल ही में बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल बने हैं भारत के इंदिरा मणि पांडे।
The Competition Commission of India CCI has approved acquisition of what percent stake by Zurich Insurance Company Limited in Kotak Mahindra General Insurance Company Limited. भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने Kotak Mahindra General Insurance Company Limited में ज्यूरिक इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड द्वारा कितनी प्रतिशत हिस्सेदारी के अधिग्रहण को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन सी है 70%। देखिए, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने जो ज्यूरिक इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड का जो प्रपोजल है 70% स्टेक एक्वायर करने का Kotak Mahindra General Insurance Company Limited में, उसे मंजूरी दे दी है। तो पहले 51% स्टेक एक्वायर करेगा Zurich Insurance Company Kotak Mahindra Bank में, और इसके एडिशनल फिर 19% एक्वायर करेगा over a period of time. Which agency collaborated with the Embassy of the Kingdom of the Netherlands to release the report on LNG as a transportation fuel? परिवहन ईंधन के रूप में एलएनजी पर रिपोर्ट जारी करने के लिए किस एजेंसी ने नीदरलैंड के दूतावास के साथ सहयोग किया? सही आंसर ऑप्शन बी है नीति आयोग। देखिए, नीति आयोग और Embassy of the Kingdom of the Netherlands इन्होंने मिलकर एक रिपोर्ट रिलीज की है जिसका टाइटल है LNG as a transportation fuel in medium and heavy commercial vehicle. Niti Aayog and Embassy of the Kingdom of the Netherlands have been actively collaborating in the field of energy transition under the Statement of Intent Partnership since 2020. The report was released as the first outcome of the cooperation. The report highlights strategies which will help in achieving 15% gas share in primary energy supply and also the goal of net zero by 2070. Which of the following artist won the Grammy Award for Record of the Year? निम्नलिखित में से किस कलाकार ने रिकॉर्ड ऑफ द ईयर के लिए ग्रैमी पुरस्कार जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है माइली साइरस। देखिए, सिक्सटी सिक्स्थ एनुअल ग्रैमी अवार्ड्स हाल ही में जो है अनाउंस हुए हैं और द रिकॉर्डिंग एकेडमी द्वारा चूज किए जाते हैं विनर्स। तो इसमें टेलर स्विफ्ट जो है फर्स्ट आर्टिस्ट बनी है जिन्हें, जिन्होंने एल्बम ऑफ द ईयर चार बार जीता है। एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड चार बार जीता है। तो देखिए कुछ मुख्य अवार्ड्स देख लेते हैं। Album of the year Taylor Swift Midnights के लिए, record of the year Miley Cyrus Flowers के लिए, best new artist Victoria Monet, song of the year Billie Eilish What Was I Made For, ठीक है, फ्रॉम बार्बी। बाकी ये देख सकते हैं best pop vocal album, best country album, best pop solo performance. Main ये शुरुआत के चार हैं, ठीक है। ऐसे तो और भी कई कैटेगरी हैं, इसमें आप बेस्ट रैप एल्बम देख सकते हैं। According to the UN MMEIG 2020 report, what was the maternal mortality rate of India in the year 2020? UN MMEIG 2020 report के अनुसार वर्ष 2020 में भारत की मातृ मृत्यु दर क्या थी? सही आंसर ऑप्शन डी है 103।
देखिए maternal mortality estimation inter agency group M M E I G, इन्होंने ग्लोबल एस्टिमेट्स प्रोवाइड कराए हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट के। तो इनकी जो रिपोर्ट है U N M M E I G twenty twenty report, इसमें बताया है, रिपोर्ट का नाम है trends in maternal mortality 2000 to 2020। इसमें बताया है कि जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है इंडिया की, ये डिक्लाइन हुई है। जहां साल 2000 में तीन सौ चौरासी थी, वहीं साल 2020 में 103 हुई है। जबकि जो ग्लोबली जो एमएमआर है वो भी डिक्लाइन हुआ है, 2000 में तीन सौ उनतालीस था, वहीं 2020 में 223 है। इन्होंने बताया कि जो average annual rate of reduction है ग्लोबल एमएमआर में 2000 से 2020 तक, ये 2.07% देखने के लिए मिला। वहीं भारत में 6.36% डिक्लाइन देखने के लिए मिला, यानी कि ग्लोबल डिक्लाइन से भारत में ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान पीएमएसएमए भी जो है चला रही है to provide fixed day free of cost assured comprehensive and quality antenatal care on the ninth day of every month universally to all pregnant women in their second and third trimesters of pregnancy. Where is the world's largest single location copper manufacturing plant, plant being built by Kutch Copper Limited? Kutch Copper Limited द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा एकल स्थान कॉपर विनिर्माण संयंत्र कहाँ बनाया जा रहा है? सही आंसर ऑप्शन बी है मुंद्रा। देखिए कच्छ कॉपर लिमिटेड जो कि सब्सिडरी है अडानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड की, ये वर्ल्ड के largest single location copper manufacturing plant बना रहा है मुंद्रा गुजरात में। और जो फर्स्ट फेज है वो मार्च एंड तक शुरू होगा और इसकी जो फुल स्केल कैपेसिटी है वो वन मिलियन टन्स की है। और कितना इन्वेस्टमेंट किया जाएगा इसमें? 1.2 बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट इसमें किया जाएगा। तो भारत का जो, भारत की जो डिपेंडेंस है कॉपर में, ठीक है, वो कहीं ना कहीं इसमें जो है रिड्यूस हो जाएगी इस प्लांट के चलते। Which institutions have collaborated to establish a pre-seed deep tech accelerator fund? Pre-seed deep tech accelerator fund स्थापित करने के लिए किस संस्थानों ने सहयोग किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है I M Bangalore, N S R C L and SIDBI. देखिए I am Bangalore का जो N S R C L है और सिडबी, इन्होंने कोलेबरेट किया है प्री सीड फंड के लिए, खास करके स्टार्टअप्स के लिए जो कि deep tech and emerging business area में कार्य करना चाहते हैं। प्री सीड फंड यानी कि स्टार्ट किसकी कोई भी स्टार्टअप शुरुआत करने के लिए जो पैसा चाहिए होता है ना, वो प्रोवाइड कराते हैं स्टार्टअप्स को। अच्छा, वेंचर कैपिटल फंड कब आता है? जब आप स्टार्टअप शुरू कर चुके हैं उसके बाद आपको अलग स्केल पर और ऊपर स्केल पर जब अपना बिजनेस ले जाने की जरूरत पड़ती है तब वेंचर कैपिटल फंड की जरूरत होती है। The MOU signed between the two organizations laid the foundation for a multi-year relationship to nurture startups and lead team and lead them towards scaling up their business activities. और ये जो आई एम बेंगलोर का जो N S R C L है ना, ये ऐसी ही है, यही नाम है, मत सोचना कि मैंने इसकी फुल फॉर्म नहीं लिखी, इत, ये इसी तरह से ही है, मुझे फुल फॉर्म मिली भी नहीं इसकी।
सिडबी बाकी आप जानते हैं सेकेंड अप्रैल 1990 में सेटअप किया गया था under the act of Indian parliament और ये एक प्रिंसिपल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है for promotion, financing and development of micro small and medium enterprises sector in India. On February 8, 2024, the Reserve Bank of India left the repo rate unchanged for the sixth consecutive time at what percent? 8 फरवरी 2024 को भारतीय रिजर्व बैंक ने लगातार छठी बार रेपो रेट को कितने प्रतिशत पर अपरिवर्तित रखा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। ये ना आ, हाँ, और सही आंसर ऑप्शन ए है 6.5%। ये 7 फरवरी होगा, है ना, 7 फरवरी को किया था इन्होंने। देखिए 7 फरवरी 2024 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी मॉनेटरी पॉलिसी की अनाउंसमेंट की और इन्होंने जो रेपो रेट है उसको अनटच रखा है लगातार छठी बार, तो 6.5% ही बना हुआ है। और इन्होंने इसी के साथ जो स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट है वो भी अनचेंज रहा 6.25% पर। जो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट है और जो बैंक रेट है वो भी 6.75% पर बना रहा है। तो 6 मेंबर जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है इन्होंने ये भी डिसाइड किया है कि हम फोकस हमारा यही रहेगा कि जो अकोमोडेशन है उससे विड्रॉल रखना। देखिए अकोमोडेटिव पॉलिसी क्या होती है आरबीआई की, यानी कि हम मार्केट में पैसा नहीं ला रहे हैं, ठीक है, हम मार्केट में पैसा नहीं लाना चाहते। एकोमोडेटिव पॉलिसी होती है मार्केट में पैसा इंड्यूस करना, ठीक है, ताकि एक्टिविटी बढ़े, पर उससे ये रहता है कि इन्फ्लेशन बढ़ने की संभावना रहती है। तो विड्रॉल ऑफ अकोमोडेशन यानी कि हम विड्रॉ कर रहे हैं पैसा मार्केट में लाने से, ठीक है, यानी कि हम बढ़ावा नहीं दे रहे हैं मार्केट में पैसा इंड्यूस करने के लिए। साथ ही आरबीआई ने जो रियल जीडीपी ग्रोथ है 2024-25 यानी कि फिस्कल 25 के लिए वो 7% पर रखी है। Quarter one, quarter two, quarter three और क्वार्टर फोर की भी इन्होंने एस्टिमेट अपना बताया है। वहीं आरबीआई ने जो सीबीआई इन्फ्लेशन प्रोजेक्शन है फिस्कल ईयर 2024 के लिए वो 5.4% दिया है, वहीं फिस्कल 25 के लिए 4.5% दिया है। अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में देखिए जो डॉक्टर शशांक भिड़े हैं, डॉक्टर असीमा गोयल, डॉक्टर राजीव रंजन और doctor Michael Debabrata Patra and Shaktikanta Das, इन्होंने वोट किया है। पॉलिसी रेट अनचेंज रही 6.50% पर। वहीं प्रोफेसर जयंत आर शर्मा ने पॉलिसी रेट रिड्यूस करने के लिए वोट किया था। नेक्स्ट मीटिंग एमपीसी की ये 3 से 5 अप्रैल 2024 को होगी। अच्छा, आपको ये भी जानना चाहिए कि फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट्स रिलीज किए गए हाल ही में नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस द्वारा। इन्होंने बताया कि जो रियल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि जीडीपी है ये 7.3% से ग्रो करेगी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 2023-24। सप्लाई साइड की अगर हम बात करें तो ग्रोस वैल्यू एडेड जीवीए ये 6.9% रहा है 2023-24 में।
प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखें। Fourth national Chilka birds festival held in which state? Odisha. Name the governor of Punjab who recently tendered his resignation from the position, Banwarilal Purohit. Which insurer has announced the launch of a new non-participating product, Jeevan Dhara Second LIC? The country's first largest Bapu Tower, dedicated to the father of nation Mahatma Gandhi, has been completed in which city? Patna, Bihar. In her 2024 budget speech, Union Finance Minister Nirmala Sitharaman announced that the government plans to increase the Lakhpati Didi target from 2 crore to 3 crore. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। The Vizhinjam seaport is in which state? Musician Ustad Zakir Hussain plays which instrument? The Bharat Ratna has been conferred on how many people since 1954? Who took charge as Secretary, Ministry of Information and Broadcasting? Kaladan Multimodal Transit Transport Project connects India and which country? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए, ये आपसे रिक्वेस्ट है। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे current affairs की पेज दी गई, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे current affairs को आप शेयर जरूर करें। और आज का ये session आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.